क्या हो अगर धर्ती सूरच जितनी बड़ी हो जाए? क्या सूरच और प्रत्वी एक दूसरे के चक्कर लगाएंगे? क्या फिर हम धर्ती पर जिन्दा रह पाएंगे? या फिर धर्ती ही फट जाएगी? जानेंगे आज की इस वीडियो में सूरच धर्ती के मुकाबले काफी बड़ा है जो हमारे सोलर सिस्टम को चलाता है और हमारे पूरे सोलर सिस्टम का 98% हिस्सा है और सूरच का वजन हमारी धर्ती के मुकाबले 10 लाख गुनाज ज्यादा है और धर्ती से 13 लाख गुनाज ज्यादा बड़ा है यानि कि 13 लाख धर्ती मिलकर सूरच की बराबरी कर पाएंगी लेकिन अगर एक ही प्रत्वी को इतना बढ़ा कर दिया जाए जिससे कि ये सूरच के बराबर हो जाए तो धर्ती का पूरा नकसा बदल जाएगा और धर्ती बड़ी ही अजीवों गरीब दिखने लगीगी धर्ती के सारे महद्वीप फैल जाएंगे धर्ती का शित्रफल काफी ज्यादा बढ़ा हो जाएगा और अब इंडिया और चाइन जैसे देशों को बढ़ती आबादी के चलते उन समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा और सभी को जमीन खरीदना काफी आसान हो जाएगा क्योंकि इसका दाम काफी सस्ता होने वाला है लेकिन क्या ऐसा ही होगा इसकी सच्चाई कुछ और ही है क्योंकि धर्ती पर जमीन के बढ़ने के साथ साथ और भी कई सारी समस्याइं आएंगी और धर्ती के फैलने से समुद्र के गहराई काफी कम हो जाएगी और धर्ती के लगबग सारी नदियों का पानी कम हो जाएगा अब समुद्र के जीवजन्तु आसानी से जिन्दा नहीं रह पाएंगे क्योंकि उन्हें गहरे पाने की जरुत होती है और समुद्र के गहराई ना होने की वज़े से ये जल्दी ही गर्म हो जाएगा और ज्यादा तर जीवजन्तू ठंडे पानी में ही जिन्दा रह पाते हैं समुद्र और नदिया जल्दी ही भाप बनने लग जाएंगी और कुछ सालों बाद पूरी तरह सूख भी सकते हैं सबसे बड़ी समस्या पीने के पानी को लेकर होगी क्योंकि धर्ती के साइच के बढ़ने से पीने का पानी भी कम हो जाएगा और जमीन पर रहने वाली जीवजन्तों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा जो बिना पानी के जिन्दा नहीं रह पाएंगे या फिर पानी की तलाश करने के लिए उन्हें काफी ज्यादा लंबी दूरी तै करनी पड़ेगी इंसान भी बचे हुए पानी के लिए लड़ना शुरू करतेंगे और पानी की कमी के चलते धर्ती पर पेड़ पौधी भी जिन्दा नहीं रह पाएंगे और ठीक बिलकुल पानी की समस्या की तरह धर्ती के बड़े हो जाने से जमीन की भी कमी हो जाएगी धर्ती के उपरी परत पतली हो जाएगी जहां छोटे पेड़ पौधे जिन्दा बिलकुल नहीं रह पाएंगे और खाने की कमी के चलते पूरी धर्टी पर भुक मरी फैल जाएगी लेकिन अगर धर्टी सूरज के बराबर हो जाती है तो हमारा चांद भी कहां रह पाएगा सूरज के बड़े हो जाने से हमारे सौर मंडल में काफी बड़ी गड़बडी हो जाएगी प्रत्वी का गुरित्व आकर्शन बल काफी ज्यादा हो जाएगा जिसके चलते धरती पर एस्टरोइट्स काफी मात्र में गिरने लग जाएगे धरती की बड़ी-बड़ी सारी इमारतें बरबाद हो जाएगी आपका वजन हज से भी ज्यादा बढ़ जाएगा जिसकी वज़े से आप ठीक से नहीं चल पाएगे अगर अभी आपका वजन 50 किलो है तो धरती के सूरज जितने हो जाने से आपका वजन 1400 किलो ग्राम हो जाएगा लेकिन उस वक्त क्या होगा जब सूरज फट जाए आप इसका ये वाला वीडियो देख सकते हैं और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सकाइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करते हैं ताकि आप ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को मिस ना कर पाएं